लोग जो आज टॉक करेंगे आज और कल एक ये दो दिन का ओनलाइन एक वरक्साप रखा गया है जिसमें हम दिन चर्या और रितु चर्या के उपर हम लोग बात्चीत करेंगे जो कि वर्तमान परिपेक्ष में अगर हम देखें तो बहुत जरूरी है बहुत महत्पूर है और हम कहें कि बेसिक्स ऑफ आयरवेदा की बात करते हैं तो रितु चर्या और दिन चर्या सबसे पहले हमारे सामने आता है तो इस पर हम लोग लगतार दो दिन बात करेंगे आज और कर इंडियन टाइमिंग हमारा सेवन तो एट रहेगा तो इसमें जो भी आपके क्वेस्टेंस हैं आप लोग बात में पूछ सकते हैं हमारे साथ में एक्सपोर्ट जो है वह डॉक्टर इकबाल पठान जी मैं आपके बारे में एक बहुत छोटा सा पर विशे होगा आप आरवेद अईरवेद मेडिकल ऑफीसर के रूप में डिस्टिक्ट आरवेद हॉस्पिटल जहलावार में आप अभी वरतमान में कारणर रत हैं और आपने M.D. आरवेद में किया हुआ है और इसके साथ साथ में आपने B. A. M. S. किया हुआ है M. B. A. H. C. S. में करा हुआ है और आप अनेकों देश की जो लीडिंग आर वेदिक इन्सिटिट्स हैं उस पर आपने सेवाएं दी हैं और आपने कई विघानव और लोगर आप और मेरा आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग जितने लोग पाए हैं वो कल आपके साथ में जुड़ सकते हैं तो इस विसाय में मैं ज्यादा समय नहीं लूगा बाकी लोग जुड़ पुछ लोग करूंगा कि आप बच्चों के साथ में हमारा आज का समय बाइब स्वागत करता रहें तैंक यू वेरी में आपने समय निकाल करके हमारे साथ में अपने नॉलिज को शेयर करने के लिए आप एग्री हुए मैं आपको बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लेंगे अब म्यूट में है इस अब को प्रणाम नमस्कार और हार्दिक स्वागत अभी नंदन आपका आओडियो अभी नहीं आ रहा है सब्सक्राइब अब आ रहा था अब सुन पाने है सर जी सर शुरू करें सर यह सर अभी आप ऑडीबल है थैंक यू वेरी मच यह सर आप स्टार्ट कर सकते हैं कि यत प्रभा पटलोध भाशी भाशाद्धियापी भारतम आयर्वेदात्मकम जोती शाश्वतम नह प्रकाष्ताम न त्वहम कामे राज्यम न स्वर्गम ना पुनर्भवम कामे दुखतपतानाम प्राणिनाम अर्तिनाशनम सर स्लाइड भी शेयर कर दीजेगा या महीं कर कर दीजेशन सर अब लोगों को नजर आ रहा है यह सर फुल स्क्रीन कर दीजेशन सर्ट यह सर्ट अब कर दो अब कर फूल हो गया मेरे पास तो आपको नजर आ रहा है विजिबल है सबी लोगों को और च्श्र्या सर्ट चलिए तो हम बात करेंगे आज दिन चर्य के बारे में और दिन चर्या जो है स्वस्त जीवन के लिए महत्तो फूल है क्योंकि हमारा जो दिनन दिन जो कार्यय कर्या बीदी क्षब होती है मारी वह बहुत महत्वपूंड है इसलिए सबसे पहले दिनचर्या क्या महत्व है और आईर्वेद किस तरह से आई है वह हम थोड़ा सा एक पहले इसके बारे में जान लें तो सबसे पहले दो तीन मिरट मैं हम इस छोटे से परीचे को लेते हैं कि आईर्वेद दो शब्दों से बनावा एक शब्द है आयू शब्द की हम बात करें तो वो है आयू प्लस वेद आयू जो है वो जीवन को बताता है और वेद का जो है ज्ञान हमारे जो वेद है वो भी ज्ञान के सरोत है तो आयू क्या है वो बहुत अच्छे से योग के जो विद्यारती है उन्होंने सबने पड़ा है आयुर्वेट की जिए विद्यारति हैं उन्होंने भी पड़ा है लेकिन फिर भी संक्षेप में यहां एक संदर में प्रस्तुत कर रहा हूं शरीर इंद्रिय सत्व आत्मा संयोग उधारी जीवितम नित्यगश्चान वंदश्च परियायर आयूर तो आयुर्वेट क्या हुआ कि संपूर्ण आयुर्वेट को अगर हम बहुत संक्षेप में या बहुत अल्प शब्दों में रखें तो हिता हितम सुखम दुखम आयूस्तश्य हिता हितम मानम चतत्य त्रोक्तम आयुर्वेद से उच्चते कि जो हित आयू है सुख आयू है अहित आयू है, हित अहित सुख और दुर्ख इन सबके मान का, इन सबके परिमान की बात जहां बताए जाती है यहां पूंड या उन्ले खित है, वो Pirvet है, तो बात यहाई की स्वस्त आयू की कामना के लिए, आयूर्वेद का ज्यान या हमें जो भी करना है या हमारी आयू है तो आयू केसी होनी चाहिए वो स्वस्त शतायू की कामना के लिए हम करते हैं और क्यों करते हैं कि जो भी आदमी आयू की कामना करता है तो उसको क्या करना पड़ेगा कि उसको आयूर्वेद में परमादर नहीं जाएंगे हम विशे की तरफ बढ़ते हैं अब आयर्वेट का जो उद्देश्य है वो दो भागों बटा हुआ है वो जिसको हम प्रियोजन भी कहते हैं और उसका उद्देश्य भी है तो प्रियोजन यह है कि स्वस्त्य स्वास्तिरक्ष्णम आतुरश्य विकार प्रश उसके विकारों का उसके रोगों का प्रश्मन किया जाए या उनको दूर किया तो स्वस्त्य स्वास्तिरक्ष्णम का जो पार्ट है उनमें आज हम जो चर्चा करने वाले हैं वो उसी का हिस्सा है स्वस्त्य स्वास्तिरक्ष्णम का हमारा दिन चर्य है स्लाइड आगे बढ स्वास्ति की बात करें तो हैल्थ की डेफिनेशन डबली एच तरह से देते हैं क्योंकि सारी बात स्वास्ति पे करता है 선생님 स्वास्ति क्या करें यहां पर यह है है स्वास्ति किया सब्सक्राइब है कि इस सेंस ओडिजीज और इनफर्मिटी यह 1948 में डबली ओचों ने ऐसा कहा था जिसको हिंदी में अगर हम कहें तो कह रहे हैं कि स्वास्ते संपूर्ण शारीरिक मांसिक और सामाजिक कल्यान की स्थिति यानि न केवल बिमारी की अनुपस्तिति का होना या दुरूबलता का होना ही उसमें शामिल नहीं है यह चीजें भी हो स्वास्ते में तो संपूर्ण स्वास्ते हैं वह ऐसा कह रहे हैं फिर उन्होंने उन्नीस सुचियांसी में एक और डेफिनेशन दी हेल्ट इजर रिसोर्स फॉर एवरी डे लाइफ नौट अब्जेक्टिव लिविंग हैल्ट इज पॉजेटिव कंसेप एंपसाइजिंग सोश्यल एंड पर्सनल रिसोर्स एज वेल एज फिजिकल कापसिटिज मतलब स्व पर बल है ऐसा इसका कुछ अर्थ निकलता है लेकिन नमन है हमारे आचारियों को जिन्होंने हजारों वर्षों पूर्व स्वास्ते और स्वस्त की परिवाशा दी और स्वस्त शब्द सुष्टूर निर्विकारत त्वेन अवतिश्टति इती स्वस्त ऐसा कहा अब शुच अधिए मना सब्सक्राइब नेक्स्ट स्कृम सब्सक्राइब नहीं आ रहा है कि आपके पास ही क्या हो रहा है और बार जस्ट एक मिनट सर्मुझे दीजिए मैं तो स्लाइड वाला आप ले लीजिए मुझे ता लग रहा है यह सब्सक्राइब लोगों से मेरा रिक्पेस्ट है हम थोड़ा सा दो मिनट के लिए भी रुगते हैं मैं स्लाइड को प्रफरली यहां से प्रजेंट साइब करता हूं असर आपने अभी मुझे भेजा था अबसे अबसे लिए अधान है इस अब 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 इस मुझे प्लीज बताएंगे यह विजीबल है सर ने यहां पर अभी बताया था दूसरी तीसरी स्लाइट और चौथी स्लाइट पर हम बाब चर्चा कर रहे थे वाट इस हैल्थ इस अब मुझे बोलते रहेंगे नेक्स्ट मैं बढ़ाता रहूंगा अभी कंटीनिव कर सकते हैं मूट पे हैं सर नेक्स्ट क तो यह जो डबली एचो के हमने डेफिनेशन देखी फेल्थ की वह बहुत सीमित है कहीना कहीं बहुत कम है जो कि विस्तार से हमारे आचारियों ने जो बताई है उसमें उन्होंनों कहा है समदोश समद्धातु मलक्रिय प्रसंद्नात्मेंद्रिया मना स्वस्तित्य भी दिय जिसमें एक जट्रागनी, तीन दोशागनिय और साथधात्व अगनिय तथा तीन मलागनिय यह सारी जो अगनिया है तेरह प्रकार की वह तीनों मल स्वेद मूत्र और पुरिश यह समा वस्तामे हो यानि इनकी सम्यक प्रवर्ति हो मलों की साथ ही आतमेंद्रिय मनोर्थनाम सब्सक्राइब अगर कोई वेक्ति कहें कि मैं पूर्ण तो है स्वस्त हूं मुझे कोई तकलीप नहीं है और मौडन पेरामिटर पर उसकी सारी जाचे हम करा लें सारे इन्वेस्टिकेशन करा लें और वह बिल्कुल ठीक आ रहा है लेकिन फिर भी यदि स्वस्त के लिए जो है प्रसन आत्म इंद्रिय बना अगर उसकी आत्मा इंद्रिय और मन यह प्रसन नहीं है तो वह स्वस्त नहीं है ऐसा आचारे ने का है नेक्ट कर दीजे सब तो स्वस्त रहने का प्रियोजन क्या है क्यों रहें स्वस्त तो उसके लिए भी हमारे शास्त्रों में कहा है कि स्वस्त रहने के लिए जो है उसका प्रियोजन है धर्मार्थ काम मौक्ष नाम आरोग्यम मूलम उत्तमम जो हमारा पुरुशार्थ तुरुविद पुरुशार्थ है जो धर्म अर्थ काम और मौक्ष यह चार जो हमें होते हैं सबसे धर्म आता है अर्थ होता है काम है और फिर मौक्ष की प्राप्ति इन विश्यों पर ज्यादा नहीं जाएंगे तो यह चार जो पुरुशार्थ चतुष्टे के भाग है उन स का जो बताते हैं नीड ऑफ हेल्थ उसके लिए टू लीड सोशेल एंड एकोनोमिकली प्रोड़क्टिव लाइफ सिर्फ इतना डबली एचो ने कहा है कि सामाजिक और आर्थिक स्वरूप से उत्पादक जीवन का नेत्रित्व करने के लिए स्वास्ते जरूरी है जबकि आई सब्सक्ते हैं और चांट सोब्सक्राइब करें तो हम अएयरीवेद स्वस्त व्रत की सिद्धानत की जैसे दिन्चर्या रात्री चर्या रितु चर्या सद्वृत आचार रसायन भोजन की नियम जैसे 12 अशन विचार विरुत-दाहार आःविदी विशेशायतन अधि जो है यह सारे और आयरुवेदी रसायनों का सेवन इत्यादी इन सब का पालानम करें और शरीर और बन के स्वास्ते को पा सकते हैं इन सबसे तो इस तरह से प्राप्त किया जाएगा इनमें से हम जो पहली चीज है दिन चर्या उस पर अभी चर्चा करेंगी नेक्स्ट कर दीजिए यह क्यों इंपोर्टेंट इतनी सारी डीजिए परसेंटेज में फैली नेक्स कर दीजिए इसमें एक निवेदन और कर दूं कि आयरुएट के विद्यार्तियों के लिए थी है तो इसलिए इसमें कुछ चीज़ें नेक्स कर दीजिए जी कुछ आर्थिक बचत के लिए भी इतना सारा आम पर लाद दिया गया है इन सब की बहुत ज़्यादा जरूरत हमें नहीं है तो यह सारी चीज़ें कर दीजिए भी वो जो चर्या है या जो वो जो पूरा प्रक्रण है वो दिन चर्या कहलाता है दिने दिने चर्या दिनस्य वाचर्या दिन चर्या कि जो प्रती प्रती दिन में जो हम जो भी कर रहे है उस एक दिन में या संपूर्ण दिन में वही दिन चर्या नेक्ट कर दीजिए सब कि दिन चर्या का क्या महत्व है कि दिन चर्या तीन बुख्षी जो बाते हैं उनके लिए बहुत आवश्यक है व्यक्तिक स्वास्ते यानि पर्सनल है व्यादिक शमत्तू व्रद्धी यानि इम्मुनिटी एनहांस्मेंट और रोग प्रश्चमन या रोग शमन क्यानि जी तो हमारी दिन चर्या कहां से प्रारंभ होती है ब्रह्म मूर्थ से या हमारे उठने से हमारे जागने से और हमें कब जागना है कब उठना है वह उठना है में ब्रह्म मूर्थ में ब्रह्म मूर्थ में जागरण नितांत आवश्यक है और यह दिन चर्या का बहुत ही महत स्वस्त आयू की रक्षा करना चाहता है जो वेक्ती तज़स्त रहना चाहता है उसको क्या करना पड़ेगा उस्ध रहना चाहता है बात्या नहीं है वहनुसा ऊ irritated एक तो उसे ब्रह्मूर्थ में ही उठना चाहिए उठने के बाद क्या करे जिर्णा जिल्णivering दीरूप्य जो रात्री का खाया हुआ आहार है जो सेवन किया हुआ आहार है वो जिर्ण हो गया है कि नहीं उसका निरूपन कर ले और निर्धारन कर ले कि हाँ मेरा जो है पेट हलका हो गया है मेरा खाया हुआ आहार पच चुका है यह सब निर्णे वो ले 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 और उसके बाद ब्रह् लेकर वो एक बार पुना थोड़ी देर के लिए सो जाया वापस से और फिर चाहिए वो उस दिन ब्रह्मूर्थ का पालन नहीं करें अगले संदर में एक जगा और कहा है ब्रह्मा मूर्थ उत्तिष्टे स्वस्तो रक्षार्तम आयूश है शरीर चिंता निर्वृत्वम क्रत्शोच विदिस्तत है क्या करें कि आप ब्रह्मूर्थ में उठ गए आप बिल्कुल स्वस्त की रक्षा करना चाहते हैं आपको शरीर आगी अभी आएगी यह बात उसको हम विस्तार्थ बात दरेंगे अब बात आती है ब्रह्मूर्थ की ब्रह्मूर्थ क्या है कब ब्रह्मूर्थ मोठ है हम किसको ब्रह्मूर्थ जाने तो रात्रेश चतुरदशो मूर्थो ब्रह्मूर्थ जाने तो रात्रेश चतुरदशो मुहुर्टो यह तृत्यक है जो पश्चिमायाम है या जो हमारे प्रहर होते हैं याम हम कहते ना प्राते दो पहर फिर तीसरा पहर इस तरह से यह याम है हमारे पहर इस तरह के पहरों को अरुन अरुनों दो एक आले मुहुर्ट है हम सामान्य भाष्षा में अगर इसको जाने तो किसे जाने कि ब्रहम मूर्द अम किसको देघैंगे कि सूर्ययोदे से 450 जो समय है हमन्हेरी आम अक्बार पढ़ते हैं यह रखेशी जो कलीन्डर होते हैं उन상 लिखा होता है कि सूर्योदे का समय क्या है सुरयास्त का समय क्या है क्या समय चल रहा है क्या तीति यह क्या नक्षत्र सब लिखा होतां तो जो सुर्व ubiquuesday-45 ин在 लुद्थक्त्र के लाता है कर दी कलते है कि अब ब्रह्मोर्त का क्या में है क्या होता है वहां उटने से कि ब्रहमूर्थ को हम 55 वेला को फुलिष वेला शब्द आप सब में सुना होगा संद्यकाल को जो है गोडुझ वेला कहते हैं जब दोनों समय मिल जाते हैं कि ब्रहमुर्थ उसको पंचामरित वेला के बोलते हैं और पंचामरित वेला में क्या होता है कि शुद्ध वायू, शुद्ध जल, शुद्ध भूमी, विपुल प्रकाश और विपुल आकाश ये सब की प्राप्ति होती है उस समय एकदम आप विवाहर में देखेंगे कि जितने भी बुजुर्ग ल लिए जो भी सभी समुदायों में आप देखेंगे वही समय निर्धारित है और उस समय जो लोग जाते हैं मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूं जो निरंतर नमाज पढ़ते हैं या उस आर्थी में शामिल होते हैं प्रातर कालिन वाली में वह अस्तिन अब्वर्स के हैं लेकिन एकदम स्वस्त्राजर आते हैं और एकदम उनकी आखें उनकी चहरे का ओज हर चीज परफेक्ट तो यह पंचा अम्रित्वेला का कमाल नेक्ट कर दीजिए अब आप ब्रहमुर्थ में उठ गए आपने पालन कर लिया आपने निर्धारन कर लिया हैं कि मुझे रक्षा करनी एक दिन के लिए दिने दिने चर्यां निट्टे नित्टे रोज रोज प्रती दिन यहीं आपका हुआ होना चाहिए स्वस्तर रने के लिए तो सब से पहले पॉले हम क्या करें आजकल पानी को लेकर बहुत सारे वार्ट्स पे गूग पर पर कहां इंस्ट्राग्राम पर सब जगांग के टें इतना पानी किये नहीं पयाक जाथ जाना कि लिए वह निशेट किया शलीलस्य पिवेद अश्टो रोक जरापरीमुक्तो जीवेद साघ्रम सब्सक्राइब प्रसरती पिवेद अश्टो स्लीलस्य जल को पिएँ आठ आठ प्रसरती एक प्रसरती का जो मान होता सब्सक्राइब करते हैं तो आठ से अगर हम उसको मुल्टिप्लाइब करते हैं तो लगबग छास्सो चालीस एमेल के लगबग यानि पॉन लिटर माल लें आधा से पॉन लिटर जल आप पिए एक ऍली तक एक बोटल पानी पी सकते हैं इतना इह पिए कई लोग कहते हैं कि इतना जल पीए कि वह दWow 7 लिटर फानी पानी पीएं चार जग पानी पी demons नहीं इतना sufficient होता है एक सामाने जो वजन के वेक्ति के लिए सामाने उम्र के वेक्ति के लिए इतना जल्ब बहुत होता है प्रात हुद्यकाल में आठ परसरती जल्ब पिना चाहिए उसके लिए क्या का रोग जरा परिमुक्तो मतलब रोग से भी बच जाते हैं और बुड़ा आपा तो देखो आएगा ब्रत्यू और जरा यह दो चीजें आनी है लेकिन होगा क्या कि वुड़ापे की लक्षन नजरनी आएंगे ऐसा तो यह इन से मुक्त रहते वे सो वर्ष की आयू आप प्राप्त कर सकते हैं पतलब स्वस्ता आयू प्राप्त कर सकते हैं किस्ते आए बहुत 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 पानी का सेवन करने के लिए आचारे नहीं लीका पानी जो आजकल एक प्रेंटी बना है राट को फांबहे के पातर में अच्य रूप ताम्र पात्रोना चाहिए अगर कोई धनी वेखती है तो चांदी का ले सकता है सोने का पात्र ले लें मिट्टी का पात्र ले लेकिन रात को पानी रखें भरकर और प्रातकाल उसका सेवन करें उसकी गरिष्टा जो है वह दूर हो जाती है जलकी उसके भी बात करेंगे क्यों करें सब्सक्राइब तो उसे पानमे उन उनका अनुराद ओधियात पूर्वम नास्परिष्टम मल मुत्रकम पिबेत तयम ततक और पूर्यान मलमुत्र विसरज्ञत ज्यदा इन वीश्यों पर नहीं जाते हैं अब उत्वासित पानी के बात बात कीते हैं तो प्रमेह के जो प्रमेः चाईब टाजा पानी और टाजा अन की बात टाजा अन सेवन की अन ज के वह हाँ उन्होंने लिखा मतलब जो गेहूं आपने अगर आप कुछ लोग जो ग्रामी प्षेत्रिस होंगे या जो बुजरुगों के साथ ज्यादा सम्थ परक्रतम ने तारतम ने उन्होंने देखा हुगा यह और पुराने गेहूं को सेवन किया जाता था और पुराने गेह वाता था उसको भर के रखर देते थे और पुराना गेहू महँते जो घुने ही नहीं थे इस तरह कि पिश्टान से या गरिश टाहार से जोने वाले हैं या आश्यसुक्थ यानि मूखें किसे जो अभी सुक्थ आश्यसुक् जिवा लो लेके चक्कर में कुछ भी सेवन करते रहते हैं यह बिजा पिजा बर्गर क्या क्या पताने तो वह आश्य शुख शुवप्न-शुख जादा सोते रहना देड़ तक सोते रहना वह सुप्न-शुख रधी दhi की उतपात दही बड़े इत्यादी या देही से बने और जो भी हैं बहुत सारी चीज़ें ग्रामियोदक कहीं भी खड़ों का दूशित्व जल सेवन करना आनूप्रस यानि जो हमारे जितने भी मांसाहार है उनका जो सेवन है उनसे प्राप्ट जो रस है उसका अधिक सेवन पयांसी दूद से बनेवे उत्पाद जैसे पनीर और यह खोया इत्यादी जो होते हैं इस तरह की उत्पादों का ज्यादा सेवन करते अधिक सेवन करने वाले नया जल नया पानी पीने अभी ताजा हम कहते हैं पुराने लोग मटका रखते थे पानी भरके रखते थे फिर उसका पानी जो है वह पुराना हो जाता था फिर पिय कि सेवन से अर्ष रोग ग्रहनी रोग मेदो रोग शोथ मतलब सूजन उदर रोग कुष्ट नाक गला कान सिर्के रोग रक्त पित तथा मुतरगात आधी रोग नहीं होते और एक बात यह है कि उश्य पान करने से पहले जब हम हूटे तो जो रात की जो लार है या मुह है तो हमारा मुझ जैसा भी है सीधा आप पानी को सेवन कर लें उसको बाहर नहीं थोके उसका कारण यह है अभी थोड़ा सा उस पर बताई देता हूं कि हम रात को हम जो सोते हैं तो कई बार मुझ खुला रहता होता हमारी लार एंटी बेक्टरियल होती है बहुत अच्छी प्रो दिया अगर हम गलती से माले जिए उस खुली जो है मूह में और नींद में कुछ वाइरस या कोई बी इंफेक्ट्रेंट या कोई बी गंदी कि हमारे अंदर चली गई है तो हम लार को सेवन करेंगे तो अंदर जाके भी हमें स्वास्तिवर्दक का काम करेंगी नेक्ट कर द कर चीज जो वहां थी वह मिश हो गई यह यहां वापस आ रही है कि उत्तिष्टे ब्रह्म मूर्ते उत्तिष्टे स्वस्तो रक्षार्तम आउश है शरीर चंत्या निरवर्तम प्रत्सोच विदिस्तत है विदी पूरवक्त जो है शोच करिया करें उस पहले क्या करें उठने से नेत्रों का तरपन करना चाहिए ऐसा भी आचारे ने कहा है अब यहां बहुत बढ़िया बात इन्हों लेकि क्रत्र शोच विदिस्ततर कि जो शोच क्रिया है विदी पूरवक्त शोच से निव्रत हों है आज कि अलम नई विदी आ गई है यह एंगलो इंडियन शीट्स और इस्टेंडिंग और पतानी क्या-क्या तो आप देख रहे होंगे कि ज्यादा तर लोग उस पर बैठ जाते हैं और जो हमारा मूलबूत जो है विदी शोच की वह उसपर फॉलो नहीं हो पाती जब हम शोच के लिए निवरत होने के लिए जब एक पर्टिकुलर आसन में हैं तो एक प्रटिकुलर प्रेशर हमारे अब्डूमन पर लगता है और से जब रहत है और वह जो एक प्रेशर और एक पर्टिकुलर पॉस्टर बनता है वह हमारे स्वस्थ निवरत ओने के लिए बहुत धरूरी है आजकल हम सीधा बैठ जाते हैं और एक ट्रेंड तो और हो गया कि लोग अख़बार पढ़ते रहते हैं कोई भी मोबाइल पर खेलते यह गलती हो गई लेकिन खास तोर से महिलाओं के लिए एक बात बहुत इस पश्ट तहध्यान रखने की है कि जो इस पिंकलर आते हैं पीछे से आगे की तरफ जो हम शोट को धावन के लिए गुद्प्रक्षालन के लिए उसको इस्तमाल करते हैं पीछे से आगे की तरफ वहा जिम्ब्यदार है वह क्योंकि आपने जो पीछे जो गंदगी थी उसका कई ना कई अंश जो है पीछे से आगे की तरफ इंफेक्शन फेला दिया है तो उसका इस्तमाल नहीं करें हाँ अगर आप नहीं कर पा रहें परिस्तितितिया इसी है तो आप फ्रंट वाला जो फंव अधिकांश महिलाओं पर आप चाहता हूं महिलाओं से पर कुछ यह बेसिक बाते हैं जो हमें याद होनी चाहिए तो महिलाएं कई बार घर में मैमान आ जाते हैं वह मैमानों की खातिदारी में दो दो दिन तक प्रेश नियों पाती है या उस वेक को धारन के रहते हैं वह दंख लेकिन आहीं करना चाहिए वेक का धहरण कदा पी नहीं करएं तो जबरदस्ति कर नहीं उनसे चाहिए जिनका धारन नहीं करना चाहिए अधर नहीं हो शुव जाकर नहीं के तो को बिल्कुल भी धारन नहीं करना चाहिए उसके लिए आचारे वागवट करें वेगान ना धारियत विण मुत्र शवत्रिट शुदाम निद्रा का श्रम श्वाज ज्रिमबा श्रुच रदिरेट साम के वात अपान वायु कवेग जो है आपकी उसको नहीं रोकना है मल मल कव सांस को दबाने की कोशिश कर रहे हैं तो श्रम जन्यस्वाज उसको नहीं रोकना है जमबाई अगर जमबाई आती है बहुत से लोग मुह में उगली डाल लेते हैं जमबाई को बीच ब्रॉक गलत पर क्रिया है जमबाई आने दीजिए अश्रु का वेग कोई रो रहा है य शरीर कहीं कोई चीज निकालना चाहिए या कोई ऐसी चीज जिसको शरीर के लिए उपयोगी नहीं अनुपयोगी है शरीर उसको नहीं रखना चाहता निकालना चाहता तो निकल जाने दीजिए और वीर्य शुक्र का वेग उसे भी नहीं रोकना यह तेरा वेग हैं जिनको धारन नहीं करना चाहिए तो किन को धारन करना चाहिए तो अगले हैं धार्णिये वेग तो तीन तरह के वेग हैं जिनको धारन करना चाहिए बुरे मांसिक धार्णिये वेग ठीक है लोब शोख भय करोद मान, वेगान, विधारियत इनको धारण करना चाङए बुरे मान सिख जो धारण ये वेग हैं वो ये हैं इनको रोखना चाहिए निरलज्जा, ईर्षय, अतिराग आणाम, लोब शोख, भय, खोद, मान यानी ऐंकार, लिरलज्जुता इर्श्या किसी से द्वेश करना अतिराग बहुत ज़्यादा प्रेम अभिद्या दूसरे का धन लेने की इच्छा रखने वाड़ा इस तरह के जो वेग हैं इनको हमेशा रोकना चाहिए इनके प्रतियाकरश्ट नहीं होना चाहिए यह मांसिक हैं बुरे मां बहुत बुरा लग जाए उसकी आत्मा फीडित हो जाए शूच क्यानी चुगल खोरी करना अनृतियानी जूट बोलना अकाल यूक्त वचन कि कुछ भी कुछ भी अंटिशंट आप बोले जा रहे हैं कुछ भी बोले जा रहे हैं तो ऐसे वेग नहीं वो करना चाहिए इनका काईक काईक मतलब शारी शरीर के से कौन से वेग है जिनने हमें भारन करके रखना चाहिए तो देह परवर्तिरु या काचित द्विद्यदे परपीडिया इस्त्री वह गस्ते हिंसाध्या तस्या वेगान विदारिये मतलब दूचरे को पीड़ा पहुचाने वाले और शरी को द्हारं करें समाथें सब्सक्राइब लुक्तित करें और दावन की लिए नितांत बच यह आचारी ने और उन्होंने कहा क्या के अथ हो दौट मतलब बादा नहीं पहुचाते तो क्या करें कि कशाय कटू तिक्त रस्त युक्त जो कनीनी का उंगली जितनी मोटी शाखा किसी की भी हम लेंगे किन-किन के लेंगे बात करेंगे कि इतनी ले लें और 12 अंगुल लंबी एक जो है शला का अभी नेक्श प्रस्मा आएगा इसी में भी है कि 12 अंगुल लंबी हम एक दातून जिसको की दन्तपवन कहते हैं आयरोएद में आयरोएद की या संस्क्रिट की भाषा में एसी 12 अंगुल लंबी एक की पेड़ की वो तो उसको कूर्ची का याकि कूट कर या चबा कर कूंची जैसा बना लाएं और उससे हम दांत साफ करें अगर यह नहीं हो पा रहा है या यह नहीं बिल रही है कहीं हमें इसी जगाँ है जाहन इस तरह का नेम बभूल इत्यादी प्रक्ष नहीं मिल रहे हैं कि वहां और चीजों का भी करेंगे उलेक आगे कर दीजे सर यहां यहां कुछ उसके नाम आयते सर वापत लीजिए एक वापत लिए इसमें आप जो है कौन-कौन से लेंगे कि कथा कशायरस में आप कथा कटूरस में करण्ज तिक्चरस में नीम और मीठे की अगर आपको करनी है तो मवव इनकी दातों स्रेश्ट बताईए अगर कोई रसके लालच में कहता है कि नीम तो कड़वी लगती है साब मुझे मैं नहीं कर सकता तो फिर वो कशायरस की अगर उसको लेनी है तो खदीर की लेनी है अगर वो कटूरस की लेना चाहता तो करंज की लेनी है और चून जो हम मंजन काम में लेते हैं अक्सर वह मंजन आज कल पेश्ट का दो रहा गया है पेश्ट ब्रश बताईए एक तो हमारा जो है हम पेशे से खरीद के ला रहे हैं आर्थिक हमारी जो है वहां पूजी उस पखर चोरी है और उपर से कहीं ना कहीं स्वास्तिय दातों क आती है आप सब लोग देखेंगा लिखा होता है सोडियम लोरियल फ्लोल और फॉस्पेट कुछ इस तरह का वह मिलाया जाता है जो कि उसमें डारेक्ट फ्लोराइड है और वह फ्लोराइड आप सीधा दातों पर लगा रहें प्रश के मार्फत और रगड रगड के लगा र की तीन चीजें होती हैं इसमें सेंदा नमक और तेजबल यारि तुम्रू जो अटा वह बीज है तेजबल का और तेजबल के नाम पर चालाती है इन सब्सक्राइब बना लें और बदू और तिल्ली के तेल में बिलाके और दातों या उंगली से सीधा उंगली से रब करें या दातों कि साहितासी इसको रफ कर सकते हैं या कूट त्रिवर्ग तिरते जिसमें त्रिफला त्रिकटू उपर आगया त्रिकटू त्रिफला में खरडबहेडा आउला और त्रिजाद दाल चीनी इलाइची और तेजपत इनका चूंड लेकर और शहद में मिलाकर दातों प तेली पर रखें और उंगली से बहुत अच्छे सा आप करके देखेगा आनद आएगा आपको बहुत ही बढ़िया बंजन है सेंदा नमक लिया थोड़ा सा चुटकी दो चुटकी उसमें दो तीन भूंत छरसों का तेल डाला या तिली का तेल मिलाया और आप दातों पर प्रिवेंटी बेनिफिट प्रमोर्टी बेनिफिट क्या है कि स्वास्त्य स्वस्त्य वेक्ति में जो आहार में रूची मुख में स्वच्छता लगूता आ जाती है और मुख से स्लेश्मा का लेखन होता है कर दीज़े से अब अगरा है गंडूष और कवल अब क्या करेंगे हम वहां उठ गए हमने मुव पहाथ कर लिया शोच कर लिया दंते वाला हो गया मारा दंत मंजन हो गया उसके बाद गंडूष और कवल बहुत कम लोग जानते हैं कुल्ला हम सब करते हैं कुल्ला मुह में पानी लेते हैं ऐसा ऐसा मुह हिलाते हैं और बाहर पानी फेक देते हैं लेकिन गंडूश एक ऐसी विदी है गंडूशो मुखा पूरा मतलब मुखो पूर्ण रूप से भर लें और होल्ड करके रखें उसको गंडूश करत तो उससे क्या लाब होता है हनवोर बलम जबड़ों का बल बढ़ जाता है स्वर बलम स्वर का बल बढ़ता है वद्नोप चे भाषा जो है उसका उपचे बाशा शेली में उसमें बदूरता आती है शाथ परम चे रस ग्यानम अन्य रूचित्तमा रसका ग्यान अन्ड के रसका ग्यान जो हैं बॉहत अच्छे से प्रापत होता परन की प्रापति रस की प्रापति होती यह उच्तम रूची को भोजन में नहीं नहीं बढ़ादेता कवल सब्सक्राइब करने अपर हुए गंडूश हो गया कवल में करना मुखम संचारियत तूसा जा यह जो मुखमें लिए पाँच वर्स जो है कि आयू से लेकर मृत्यू पर रेम तक मतलब पांच वर्स चोटे बच्चों को गंडूश का सेवन नहीं कराना चाहिए उसके बाद से पांच वर्स के बाद से गंडूश सेवन करवाना चाहिए इसके बाद क्या करें आपने कवल कर लिया गंडूश कर लिया उसके बाद जिववा निरलेकन टंग क्लीनिंग आजकल टंग क्लीनर आ गए हैं नए नए धातों के मेटल के बने वे आते हैं और हम लोग बड़ी शांद से खुरच-खुरच के जबान को उसे हम जीव को साफ कर करता हैं लेकिन यकीन मानिये हम कहीना कहीं जो है खुद को नुकसान पहुचा रहे हो चीज से क्योंकि कोई भी मैटली कैसी एक खपची होती है वह बिल्कुल शार्प और वह हमारी टेस्ट वड़को रभ करके पुरा रप्चर कर रही होती है जिवा निरलेकने तू बारा की थी आपने दातों को बीच से 2 चीरे किये दौश से बन गए आदि यादि बनेगी दो इस तरह से कोई चीज है भी साथ करेंगे दो इससे बन जाएंगे सबनने के बाद फोल्ड कर लिजिए फोल्ड करने के बाद उसकी तो यह प्राकरतिक टंग क्लीनर होगे आपको तो पस्या जो भी श्लेश्मा आपके जमावा था उसको लिए और मुख स्वच लगू और रोक रही तो जाता है स्वादगरण करने की शमता बढ़ जाती है और उसकी गुणवत्ता में व्रध्य हो जाती है इसलिए जिव्वा निरलेखनी की जगह हमें यह प्रियोग करना चाहिए यहां वह तंक लीनर की जगह जिव्वा निरलेखनी की क्या करें योग प्रणयाम आचारे कपिल जी साथ म के बारे में वह आप लोगों को बहुत अच्छे से बताते होंगे लेकिन अन्य प्रतिवागी भी हैं तो योग के जो है अश्टिविद योग उनका पालन करना है और उसमें यम नियम आसन प्रणयाम प्रत्यहार धारना ध्यान और समाधी यह अगर जीवन में हम उतार लेत हैं यम में अहिंसा सत्य आस्तय भ्राम्चर्य हैं और आपरिग्रह यह 8 म हैं यह में में शोच संतोष स्वाध्याय और इश्वर प्रणिधान यह आता है आसन में इस्थिर सुखम आसनम जिस भी अवस्ता में जिस भी पोश्चर में आप इस्थिरता पूरवक और सुख पूरवक बैठ सकते हैं जितनी देर बैठ सकते हैं वो आसन है जबरन नहीं करना है जिस भी पोश्चर को आप जबरदस्ति धित्यचार कि बनाने की कोशिष कर रहे हैं यह जिस पोश्चर में बैठने के बाद आपका 피ram कर रहा है या आप अकणावा खिचावा मेसूस कर रहे हैं वहांसन नहीं आसन क्या है इस थिर हो सुख पूरह और आप इस थीरता का आयाम जो बड़ा दे वो प्राणयाम अब जानते हैं उसके बारे में अलग से चर्चा का विश्य हुआ हट योग प्रदीपे का मैं चले वाते चल निश्चल निश्चलम भवेथ योगी इस्थान उत्वम आपटी ततो वाईुम Commonwealth यह कह रहे हैं कि अगर वात चलती है तो चित्तम वात चलती है तो सब कुछ चलता है चित्त भी कि एक प्रक्राण में आया भी है कि तरह से हम देखते हैं व्यवहार में कि जिस तरह से वायू जो है मेगों को अगर हवा चल गई बादल हो रहे हैं वरसात होने का मौसम हो चुका है और हम समझ रहे हैं कि बहुत तेज बारिश आने वाली है लेकिन उसी तत्चन अगर वायू तेज गती से वायू चलने लगती है तो वह मेगों को कई और ले जाती है और वहां वर्सा नहीं हो पाती है तो यह वायू का है इसी तरह प्राण वायू के लिए का है कि नाभिस्त प्राण पवन है कट्ठाद बहीर विनिज्याती पातिम विष्णू पधाम्रतम विष्णूपधाम्रित के समानज से यह नाभी से चलती है, मुक तक कन्ठ तक आती है, नासा मार्ग से बाहर जाती है, पुन शिरिर में प्रवेश करती है इसटरह एक प्रानवायू प्राणों का संचार करती है शरीर में ज्यादा वीसिविस्तार में नहीं जाएंगे हम दिन देसः पर रहेंगे तो ये प्राणोंका आयाम विस्तार करने के लिए प्राणायाम 상 QR अष्टिघ्यों का प्रत्याहार-ुट्रॉल एक प्रत्याहार में आप क्या करते हैं अपकी सैंस ऑरगुर्गर्ण आपको ईंसू soap skate करना वह विश्य से भाहए से वे विठर उनका जो है दूर उठा लेगर उनसे विड्रॉल कर लेगर आप माइंड का टोटल कंसेंट्रेशन हुजा आप बैठ गए आपने आपको अंतर भूत कर लिया वह धारना ध्यान चिंतन और मनन Contemptation and Meditation वो ध्यान है और समाधी समाधी में जो Meditative Consciousness होती है या आप जो है बिल्कुल पूंड या बहिए जगस से कट हो जाते हैं एकदम से और समाधी की स्थिति में चले जाते हैं Next तो यह हम योग यह भी प्रातकालहत की चर्या ही चल रही है इसमें हम यहां तक योग तक पहुँचे हैं कि हम योग भी करें फिर अंजन करम हमने क्या क्या किया उठ गए शोच से निवरत हो गए कवल गंडूश कर लिया नेत्र का तरपन कर लिया जो भी अब उसके बाद अंजन करम करना है अंजन लगाना चाहिए अब अंजन में बड़ा विचित्र हो गया आजकल बहुत पता नहीं कौन-कौन सी हीरोईन जो है वो काले-काले वो बड़ी-बड़ी इस्टिक्स हाती है उनको लगा लगा के दिखाते हैं बड़ी-बड़े पॉस्टर लगा जेते हैं लेकिन अंजन जो है वो काजल नहीं होता जो लोग काजल लगाते हैं वो अपने नेत्रों को नुकसान पहुचा रहा है अंजन का मतलब सुर्मा होता है अंजन शब्द से सुर्मा जो कि आप सुर्मा लगबग जो है पुरानी ओरतें लगाया करती थी पुराने बुजुर लगाया करते थे सुर्मा दोनों में क्या फर्क है यह यहां आप इसमें पढ़ लीजिए कुछ तब तक मैं व्यभारिक बात आपते करता हूं के काजल जो है वह को होता है कि चि shortcut होता है यह कुकरता आपकाजल लगते हैं तो ड्रस्ट को पकड़ता ड्रस्ट बेक्किरिया जो यह पॉलैंगर नित्यादी को वह चिपका लेता उसमें सुठी की नहींपatifो पाउडर होता है उसको जब लगाते हैं तो तेज होता थोड़ा लगाते के साथ यह आँखों सा आँसु निकल जाती है तो जो भी आपका आखों का मल है नेत्र मल वह बाहर आ जाला बनने लगता है तो वह नेत्र से जाला भी धीर धीर कटने लगता है सुर्मा हमारे आचारों नहीं यहां जो है पांस तरह की मुख्य शुर्मा बताये हैं पुष्पांजन निलांजन और यह सारे अंजन जो है यह क्या है यह खानों से निकलते हैं जमीन से निकाले जाते हैं यह काजल नहीं है कि इसकी बहतर भी दी होती है कि आप बाजार से कोई अंजन लाएं सुर्मा लाने के बाद उसको नीम के पेड़ में संभव हो सके तो नीम के पेड़ में एक छोटी सी कोटर बना दें उसकोटर में जो आपने चिलका आटाया है उसमें सुर्मे की वह ठुकड़ा अंदर दालें और इसको पीस के अपनी सुर्मादानी में रखें और सलाही से आखों में लगाने नित्यम हिता अंजनम नित्य प्रियोक करना चाहिए सोविर अंजन को हित्यम अक्ष्णों प्रियोग आखों के लिए हिट कर है इसलिए अंजन का प्रियोग करना चाहिए काजल का कभी भी इसलिए अभी जो लेटेस्ट उसमें देखा होगा आपने पहले डिलीवरी के जश्ट बाद में और ते बड़ा-बड़ा काजल बच्चों के लगा देती आंखों में यहां तक गालों तक पुरा आकल डोक्टर स सुर्मा के लाब अनजन के लाब जो है दाह कंडु मलदनम चे द्रश्टी Κलेथ रुजा पहां क्या करता है यह कि दाह जलन को दूर करता है कुझली को दूर करता है आखों में मल है या कलेद चिकना पंजो हो गया है वो उसको आवरण सा आ जाता है एक लेर सी आ जाती के बार धुंदला पन उसको दूर करता है रुजा आँकों में अगर दद रहता है पीड़ा रहती है के बार आँकों की आइबॉल में बहुत दर्द होता है आइबॉल का प्रेशर बढ़ तो उस वक्त जब हम सुर्मा रोज लगाते हैं तो वहां से पानी निकलता लेता तो पानी जब आसों के रूप में निकलता तो कुछ सराव अंदर से भी आता है तो उसमें राहत मिलती है कि तेजों रूपा वहम चेव सहते मारू तातपो न नेत्रों रोगा जायंते तत्माद अंजनम आच्रेत कि तेज प्रकाश तेज हवा तेज धूप को सहन करने की शमता आ जाती है नेत्रों में क्योंकि शुर्मा खुद जो है तीक्षन है तोड़ा प्रवर्ति में तो यह तेज प्रकाश तेज हवा तेज धूप हम स्वतही सहन कर सकते हैं जैसा कि मैंने पहले भी बताया यहां अंजन से तात पर यह सुर्मा है ना कि काजल अंजन प्राकरतिक है जबकि काजल मानव न अकराने वाला है फिर भी सोम मेता होती है जबकि काजल में तीशनता होती है क्योंकि दूवें से या तो दूवें की कालेपन से बनाया जाता है या कोई केमिकल मिला कि या आजकल तो कोईले वगएरा कि कोई राक वाक भी उसमें कुछ स्शामिल करते हैं शायद नेक्ट कर नश्य है यह बहुत महत्वपूर्ण जो है करप है नश्य कर्म जूँजम ज्यादा तर रोगय नहीं करते हैं से कorta नाखसे किसी ओश्च दी या दरव्य का सेवन करना नाक में कोई चीज या कटू करना चाहिए वह वादपर करक्रती है तरह से का सयवन करना चाहिए कैसे कैसे के में बताता हूं शीट काल्या हैं मंत्रींत में करेंगे अगर रीट की बात करुइंग्य के विसार्त करेंगे शर्य गरिश्व स्थों के स मिंझे नश्य में क्या करना है मन प्रात। नश्य में दो भूं अब आसे में दो नन अच्छे से और दिमाग में हलका पना जाएगा और यही नश्य अगर आप यह अनु तेल इत्यादी का नश्य लेते हैं तो उसके लाब भी आप आगे बात करेंगे लेकिन जो लोग मेधा काती और बुद्धी इत्यादी को बढ़ाना चाहते हैं वो जोतिशमती तेल का नश् तो उसके बाद आपको छीक वगेर आती है और धीरे धीरे जो है आपकी बुद्धी इस्मृति और मेधा सकती यह बढ़ती जाती है नश्य की क्या फाइदा है वो जो है आपका आज कल बाल जढ़ने वाड़ा है खालित्य पालित्य डेंडर फित्यादी और बुद्धी के लिए और जो जिनको थोड़ा सा मुसम बदलते ही जुकाम इत्यादी हो जाता है उनको नश्य करने वालों को व्याधियां कभी भी नहीं होती है इसलिए नश्य का सेवन करना चाहिए नासाही सिर्षोद्वारम सिर्थ तक जाता है अभ्यंग मतलब मालिश मालिश जो हमें क नित्य प्रति दिन अभ्यंग करना चाहिए इससे क्या होगा जरा यानि बुड़ापा श्रम अतलब थकान जब भी आपको थकान हो रही है आप मालिश करके देखें तेल के मालिश करें थकान दूर हो जाती है बुड़ापे में जो है इसकी ड्राय हो जाती है बहुत जादा शरीर पुष्ट होता है आयू बढ़ती है नीन बहुत अच्छे आती है आप देखेंगा बच्चों को आप बहुत अच्छे से मालिश वालिश करिए वह सो जाते है खुब बच्चे वह नीद आ जाती है उनको छोटे बच्चे कर रो रहे हों तो अच्छा निर्मल होती है खुरी रही तें शरीर द्रणो जाता है इस तरह से एक दो या तीन दिन के अंतराल पर अभ्यंक करते रहना चाहिए अगर सकते हैं था बहुत अच्छे बात है वड़ना अंत्राल पर आप कर सकते हैं अभ्यंग के विशेश इस्तान देखिए बहुत महत्तुपूर्ण बात या इन्हों का है शिरह शर्वन पादेशू तम विशेशेंड शीलिये सिर में पान में और पेर के तलवं में पादेशू नीचे का इपनशी कोई भी नहीं करता हम पूरे बदन में बहुत अच्छे से मालिश करता है लेकिं सीर पर और टेह उन्हों कि इसको और आचारे चरक ने जगवार का पादा पाद करना चाहिए मतलब नीचे जो पएरो में है वहां करने से और वहां से अभ्यां करने क्या होगा नेत्र जोती और चेहरे का ओज को प्रबल होता है आप आप ने देखा होगा हमारे भुझूर्ग देखते हैं कि हम इसा आग पर अगर पेर कर देता है तो यहां अभ्यंग करना चाहिए नेक्ट कर दीजिए कर देखिया साइंस्टिटिट रिए सब्सक्राइब करने चाहिए उन्हों का इसपर्ष लेंद्रिय वह इस पर्ष होता है इसपर्ष का जो अनुभाघ टेक्टाइल सेंशेशन होता है और तेल वात नाशक होता है अता है शरीर में मर्दन जो है उससे तविछा के लिए 7 ho तो आपका यह अव्यं परम तुच्य है तो अच्य मतलब तुचा को ना पहुचाने वाल मूर्द तेल Smilein घर हुए इस अघ्यंघ में क्लिएबिël लेकिन मूर्द तेल में क्या हुता है या कोई पिचू या कोई खोटा एको लें और उसको हम यहां यहां पर रखें या ज्यादा सा तेल लेकर घड़े पर थोड़ी देर उसको ठपता पाले यह पिचू जदधा अच्छा होता है कि उसको भर कर रखे उसको शेरशने वह से स्ठीज ने भाल नहीं पकेंगे बाल सफेद नहीं होगे नांगय केशा परपतंची जह और बाल गिरेंगे बिने बलम शिरक पाला नाम का और विशेश रूप से आप देखेंगे जहां भी हमें कोई मजबूती प्रदान करनी हो वहां तेल का प्रियोग किया जाता है जैसे पुराने समय में जब कोई लखडी या डंड होता था दंडा उतको तेल लगाया जाता था बार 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 और लखडी मजबूती को प्रदान उतको मजबूती दी जाती थी इसी करते हैं और और रहें रहेंगे द्रण मुलाष्ट दीरगाष्ट क्रश्ना केशा वह उन्द्रियानी प्रसीदंती सारी इंद्रियों को प्रसादित अच्छे से परसादित होती है और सू तुद्वक्भव सी चाहाननम मतलब जो आपका चैरा है वह बहुत ही आभावाडा सू त्वकभौती, उतकी तफचा बहुत अच्छी हो जाती है फूल निद्रा लाभे सुकम्चे कि और सुख प्राप्ति यह निद्रा लाभ होता है अगर आप मुर्द तेल का सेवन करते हैं यह मूर्द तेल लगाते हैं यह विदी को अपनाते हैं तो इतने सारे लाव है और यह हमें नित्य करना चाहिए नेक्ट कर दीजिए सब्सक्राइब उसके बाद कर्ण तरपन कानों में भी तेल डालना चाहिए ऐसा आचारे कहते हैं कर दीजिए बेंडिंग जाता जबड़ा वह नहीं होगा और टॉटी कोलिस मन्यों मतलब तो गर्दान अखडी की रह जाती है इस तरह की व्यादिया नहीं होती जब कान में तेल डालने थे न उच्चेर शुर्तिन ना उच्छा सुनाई देना लगेगा मतलब तो आपको कम सुनाई नहीं देगा ना बिल्कुल बाधिर्य बाधिर्य की प्राप्ति भी नहीं होगी अगर आप नित्य कानों में तेल का तरपन करते हैं तो फिर आता है पाध तला भ्यंग जो हम बात कर रहे थे भी उसकी बात खरत्वम इस्तब्दता रोक्ष्यम श्रम सुप्ति और सुप्ती पाध्योश शुनफर शूना पण सद्य एव प्शाम लिती पादाभ्यंग निश्यवनाथ इनको सध्यतय मतलब तुरंत लाम अगर कोई करता है तो मिलता है जायते सुक उमारियम जोई बलं स्तेरें पादीयों Perspex वायू का समन कर देने वाला है । आपका गरदर्सी रोग नहीं होगा श्याटिका जिसको बोलते हैं साइटीका आम बोलचाल में वह नहीं होता पादियों प्टनम्जे और पेरों में फूटन नहीं ऊगी पूटनी यह ज्यादा बोलते हैं क्योंकि वहाँ बढ़ी होती है तो एसे लोगों को यह करना चाहिए ना सिरा संकोच पादा अब्यांग् या उनका वैन्स का स्वेटिंट है अभय हमने योग की बात की ती और योग में और व्यायाम में किया उंतर है तो शरीर आयास जनकम करewyn संग्यतम आयास उस्टिर मतलब एक प्रणायाम ये यह में इस्थिर सुखम आर्थनम जिसमें आप बहुत सुख पूर्वक रहते हैं बहुत इस्थिरता शरीर बिल्कुल इस्थिर होता है आपको कोई एक्ष्ट्राइफर्ट नहीं करनी होती है वो योग है लेकिन आपको जहां एक्ष्ट्राइफर्ट करनी होती है शरीर आयास जनकम आयास मतलब जहां थकान होती श्रम होता है और एक्स्ट्राइफट आप करते हैं उसको व्यायाम कहते हैं और शरीष चेष्टा या चेष्टा इस्थिर्यार्था बलवर्द्नी जो चाहा कर चयदन इस्थित रूप में हम चाहा कर जो शरीर के लिए करते हैं यह चीज जो हमार कितना व्यायम करें तो वैसे तो अर्द बल जितनी आपकी शक्ति है जितना आपको लगता है कि मैं दो गंटे साइकल चला सकता हूं या दो बीस किलोमेटर चला सकता हूं तो इतना नहीं चलाना है आपको दस किलोमेटर ही चलाना है अर्द अर्द बल तक आपको करना है माथ़ा है और नासि का चिद्रों में और संद्धियों और कख्षा में यहां से पसीना यहां से यह पश्कीना आने लगेई यह व्यायाम हो गया है पूर्ण आज का इसको है जिसको यहां से बेंप कान के पास से ललाट से पसीना चल गया है तो यह लख्षन widya कि सम्झें क्या करेगा करने की समर्त आजाएगा जो घंघ जो गन मतलब बड़े फूले वे जो गात्र थे या अंग थे वह दीरे जिने चटने लगेंगे व्यायम माह दुप जायते एसा व्यायम से होता है नेक्ट कर दिजिए लगेन है योग की बात हमारी वैसे तो हो गई ड्ककर लीजेश को भी नेक्ट कर लिजिए हां उद्वरतन ऊद्वरतन पर हम बात करेंगे हमने अब्यंक की अब्यंक होता है ज्यादा दरव्य मुख्यता हम लेते हैं ज्यादा शूष्क लेंगे सिनिक्द्वे होता है तेल अलोम करते हैं ज्यादा अभ्यां वह अभ्यंग कहलाता है ऐसा अभ्यंग जैसे बालों की दिशा नीचे है नीचे जुके हुए है इस तरह से हम करेंगे तो यह अभ्यंग है लेकिन प्रतिलों करती से जो किया जाएगा न्यू और ज्यादा दबाकर अधिक भार से उसको उद्वर्तन बोलते हैं बालों की विलापन और विमलापन इस तरह के शब्द कहें है और दूर्गंद्यम गौर्वम तंद्रा कंडू मलं अरोजकम दूरगंदता को दूर करता है गुरूता यानि भारीपन को दूर करता है तंद्रा जो हमें निद्रा जैसी इस्तिति और बीच में जो उउंगते रहते हैं थकान मैसूस हो रही होती है उस्तरह की इस्तिति कंडु यानि खुजली तवचागी खुजली मल जो पसिना इत्यादी या नियम्द तवचाप लगया है उनको और अरूची इन सब को दूर करने वाला है उत्साधन यह दो तरगा हो गया उत्साधन और उत्साधन वह हैं तो यह तो जो है केमिकल लिंग मिलाये जाता है और बहुत सारी चीज़ा नहीं करना चाहिए आप उसमें चंद्या दीका इनका कल्क लें उनको लें और उश्दी चून है उनको प्रियोग करा सकते हैं या कलक यूपर भी सन्ह मिलाकर और उसको तवचाप प्रियोग कराए तो वह स्निग्द जो है उत्सादन कहलाता है या केवल ओश्दी का चून आपने लिया और सीधा तवचा पर आपने मल दिया तो उसको रुक्ष उद्धर्चन कहते हैं नेक्ट कर दीजिए उद्धर्धन के लाब इस्त्री करनम अंगाना अंगों को स्तिर करता है तुपप strategies परसाद करम परफें अंधक्र उ-फैन से भी जादा और है रिफाइन करना प्यूरीफिकेशन के आंगी स्टेज होती है कि हम कहते हैं यह यह जो है शुद्ध है और एक टेल आता ना शुद्ध टेल और हिफाइन्ड यह सब ज़्यादा तुर्साइठ करने के लिए शिरा मुख विवक्त त्वम्त तकत्स के मुख bunlar यह लिए पासिने केृop वह 40 पोरों को खो देता है और तकस्त इसताने स्थ उनको सभड़ा कर और तेज बड़ा देता उस तरह की नेक्सिंट बड़ा देगा लें कि नौन करेंगा अब लगा सथ करेंगे स्थान क क्या करेगा अब सिनान करना कि है यह तक पहुंछ गये अब अब स्नान पाम आये हैं कि नित्य स्नान करना चाहिए और स्नान क्या करेगा दीपनम भृष्यम आयुष्यम स्नानम उर्जा बलप्रदम कंडू मलम श्रम स्वेद तंद्रा त्रिट दहा पापमजित अब इसको थोड़ी देर रोक के वेवारिक बात करते हैं आज कल स्नान का ब जब आपका बोडी टेंपरेचर आकि की नोर्मल वह जाए तो फिर आपको स्ञान करना चाहिए एक क्या करना होता है कि भुजूर्गों का खास्तों और सा ख्याल रख tremendous को सर्दी के मौसम में ठंडे नहीं नहांने देना चाहिए और सीधी सीधे गरम पानी को कभी भी सिर पर नहीं डालना होता है अगर आप गरम पानी सिर पर डालते हैं और ज्यादा तरह आपने सुना होगा कि सर्दी के मौसम में जब भुजुर्ग लोग जाकर बात रूम में और वो अंदर से कुंडी बंद कर लेते हैं कुंडी बंद करके जाके उन्होंने ठंडे पानी से सनान किया और पता लगा वहाई पर रह गए और कुंडी भी नहीं खौल पा रहे हैं वो गिर गए हैं वहाँ अब अंदर से चटकनी बंद है और बड़ी परेशानी हो जाती है तो ऐसे में क्या करें बुजुर्गों को गुंगुना पानी से सनान कराएं और सिरस्णात करां हमेशा सीर्थ की तरफ सनाना चाहिए नाने में और बहुत तेज और बहुत ठंडा पानी सरपर नहीं डालें मतलब body temperature के जो according जो पानी का temperature हो उतना गरम उसको रखें और उतना ही गरम पानी सर पर डालें बाकी body के अंगों पर आप थोड़ा गरम पानी ले सकते हैं सरदी के मौसम में लेकिन वो एकदम से थंड़ा पानी का वो नहीं करें अन्यता हानी होती है जैसा कि हमने व्यवार में कि हमने दशना कर देखा यह तो सनान क्या करता है अगनी दीप के व्रिश्य है आईू को वढ़ाने वाला है द्था यह सकता है कुझली इत्यादी को दूर करता तो वह निचले भाग का परिषेग जो है कौटी परिदेस कमर की नीचे का है उसको हम गरम पानी से दोए क्योंकि कटी प्रदेस नीचे परिशेक नहीं करनाया चाहिए यह आंखों का और इनका बलनस्ट करता है इसलिए उत्तमांग पर नहीं डाले अधोंग पर जो है नाभी से नीचे नेक्ट कर दीजेए वहां आप उश्ण जलका प्रियोग कर सकते हैं अनुलेपन अनुलेपन में हम चीजें जो लगाते हैं बाहर से डियो व्यो इस्प्रेइज जो करते हैं वह अनुलेपन है हमारा व संत्रितु में कपूरु चन्धन अगुरु अग्रु मतल्ब अगर अगरवत्ती है अगर और कुमकुम इनका करना चाहिए विश्न वित्तु में चंधन आधी का लिफन करना चाहिए और शरद रितु में कपूर चंदन सिंदूरी और रजनी का लेव रजनी मतलब हल्दी इसका लेव करना चाहिए नेक्ट कर दीजे सकते कि वस्त्रधारन कैसे करें यह बहुत दिन चर्यागी हर चीज का अपना बहुत इंपोर्टेंस है विशे बहुत बड़ा इसको बहुत चोटा किया किसी तरह से बहुत कम शब्दों में कहने की कोशिश की है तो तो किसी रितु में कौन से वस्त्रधारन करें आला कि यह कल के प्रवेनी यानि उनी वस्त्र पहने ओशे यानी रेशमी वस्त्र पहने और गुरु और उुष्ण में यहाँ श्वेत शुर्भी वस्त्र कशाई वस्थ्र उनको कशे ले पदार्थ में या कशे ले या कोई व्रक्ष की छाल या पत्तों के साथ रंघ ले उसी से कशें लगो और पिततनी स्थरेके बद्र पहानने चाहिए वर्शरी तुम्हें शुक लियानी वैट कलर के हो ना चाहिए और अंबर वर्ण्यानि इसका frågor होने चाहिए लगु शीट गुण युक्ता ओने चाहिए शरेद्रीत हमें अंबर वस्तिव होने चाहिए इनका लाव क्या है काम्यम याशय चल लक्ष्मिद्न प्रहर्ष्ण ये आपका लक्ष्मेब सब्सक्राइए को दूर करने करने तो ईलक्ष्मी और अपका जो है समाज में या कई भी आप जाते तो आपको एक अट्रेक्टिव बढ़ा देता है शुरी मद पारिशंक कई भी आप परिश्त में जाते हैं तो वहां भी आपको शस्तम बहुत अच्छा हो करते हैं और निर्मल अंभर धारन करने से साड़ी चीजे प्राप्त होती है नेक्ट कर दीजिस है क्या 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 करना चाहिए सुगंद लेप माला रतन ये सब भी धारण करने चाहिए जैसा आज अभी हम लोग करते हैं माला पेंते हैं जोने की चैन तो वहाहा पुष्प्रका सेवान और बुष्प्रका धारन बताया। Tsub Suzuki ranked भूप रधान। सुमनस्य म अलक्ष्मिद्न गंध मालया निशेवण यहाँ भूई है कि सो मनस्य मन कि लिए बहुत प्रियह होते हैं मन के लिए बहुत अच्छा लगने वाड़ा होता है। सुगंद से आयुश्य बढ़ता है काम्यता बढ़ती है पुष्टी और बल बढ़ता है तो हमें इन चीजों का धारन करना चाहिए रतन और आभुशनों का धारन करना चाहिए रतन आभुशन धारन करने से सोबाग्य मंगल और आयू की व्रद्य होती है राशी के अनुसार र करना पहन लीजिए तो वह हम जब उस तरह का वह रतन पहनते हैं तो मारे दुख दूर होते हैं मन परसन हो जाता है सरीर सुन्दर हो जाता है और ओज की बढ़ जाती है काती बढ़ जाती है नेक्ट कर दीए इसलिए हमें गंद माला रतन और आभुषण इनका भी धारन करना चाहिए चोर कर्म केश नक कल्पनम यहां देखिए बहुत अच्छी बात आचारे ने तीन पक्ष में दिन में केश मतलब 45 दिन में तो केश करतन करवाना चाहिए दाड़ी नक यह अवश्य व्युथ से बनाने चाहिए विश्यू रूप शूपल केश नक और करतन नहीं का काटने नहीं है काटना है करना समारना जिस तरह से जो आपके आपकी उसके अनुभूत अनुकूल हो आपके शरीर के अनुकूल आपके चहरे के अनुकूल हो आप सुंदर लगता हो ऐसा कलपन करें करतन नहीं करें कि इधर से कटवा दिया और वैसा कबूतर जैसे या ऐसे बनवा लिए नए नए डिजाइन के नहीं आपको चेहरा ही बड़ा अजीब लग रहा है लोग आप पहसरे और आप खुश हो रहे हैं खुद खुश हो रहे हैं और पेसे भी अधिक हम सामाने जो कराते हैं वह पचास रुपए लगें और वह करतन के आपको डेर सुरुपए देके आने परते हैं मतलब आपकी जो है पेसों की भी हानी हो रही है तो आप क्या करें करें और प्रसादन करें नेक्ट कर दीजिए से पादत्र धारण चूता खड़ाओ चपल इत्यादी जम पेहनते हैं उसका विए बड़ा महत्व है चक्षुष्यम देख्या पेरों का बड़ा थंबंध है और यह चक्षुष्य पादत्र के लिए बहुत महत्वड बात यह कि उन्होंने कहा है कि जो पादत्र धारण और प बार-बार दिन में रहते हैं वह उनके नेत्र जोती बहुत अच्छी होती इए सब्सक्राब और दखिए कहीं मंदिर में जाते हैं मसजिद में जाते हां पढर दिन में पांच वार जाते हैं तो पाझों बार आपको पेर debt two new आ आप तीन बार मन्दे जाते हैं दो बार जाते हैं लूव जाते हैं तो वह कही God that स्वास्तिस उतसे बना रहे और आप धर्म की पालन के सास्वास्तिव भी कर पांग है तो चक्षूष्च्य नम इस परशनम हितम इस परह के लिए उत्प evolutionary बल को देने वाला प्राकरम और सुख को देने वाला व्रिश्य मतलब पोरुशक्ति को बढ़ाने वाला यह जो है पाधत्र धारन इसी तरह पेरों में जब हम यह पाधत्र या जूता चपल जो है यह भी हमें क्या करना चाहिए प्रकृति के अनुकूल यह प्लास्टिक इत्य काटे उत्यादी चुबना ठोकर रित्यादी लगना इन सब सब बचाएगा आपकी रक्षा करेगा तो यह स्वास्तिक लाप के लिए अत्यानतावश्य नेक्ट कर दीज़ए रही कि यह अमारी प्रातचर्या हुई प्रातचर्या में इसके बाद हम जो है मद्यान चर्या य करना है कि प्रात्य चर्या के बाद हम क्या करें इस्ट प्रिये जनों सिष्ट सब्य जनों के साथ और त्रीगुण यूग्त कथाओं के साथ जिन में धर्म अर्थ और काम का वर्णन किया गया हो एसे ग्रंथों को पड़ते हुए मरी दिन्च मद्यचर्या को करें कोई पुस् का एसी चीज़ों को पढ़ें और शिष्ट जन प्रिये जन या सब्ये जनों के साथ हम बैठें उनसे कुछ अच्छे अच्छी बाते करें साथ ही सद्वरत के साथ जवर्णित जो सामाजिक जो है व्यवहार के नियम है उनको हम सीखें बुजुर्ग लोगों के साथ बैठे उनसे पुरानी और अच्य अच्छी बाते सीखें इस तरह हम जो है यह यहंत की दिन्चर्या हो गई और इस मध्यानचर्या के बाद मध्यान चर्या के साथ ही हमारी जो देनन दिन चर्या में जो हम पेशा कमाने के लिए या जो ग्यान आर्जन के लिए अगर विद्यारती हैं तो और कोई पारिवारिक जीवन वेतित करने वाड़ा वेकती है तो वो अपना धन आर्जन के लिए अपना प्रस्तान करें यहां त कर लें संद्याकाल में आते ही अपने हाथ पेर मुग का प्रक्षालन या धावन करके अपना भोजन भोजन बिल्कुल रित्व अनुसार और प्रकृत्ति के अनुसार हो उस पर कल बात कर लेंगे यह सब सेवन यह करने के बाद आप समय से सो जाएं आज कल वाटसप और मोबा अगर मैं तब नहीं सो पाया तो मैं ब्रह्मूर्थ मोठ नहीं पाऊंगा और मेरी दिन चर्या अस्त्वियस्त हो जाएगी इतना ही कहके मैं अपने शब्दों को विराम देता हूं आप सबने धेर रेके साथ मुझे सुना और मेरी बातों को मुझे लगता है कि आचारी की स्वास्ति आपका समय देने के लिए मैं ज्यादा समय नहीं लूगा क्योंकि काफी समय हो चुका है कि आप लोगों ने सारी नई जानकारी प्राप्त की होगी और विसाही ऐसा है जिसमें सब कुछ डिस्क्राइब किया है मदला अगर मैं सब मेरे सब्द कम पढ़ जाएंगे अगर मैं उसके बारे में कुछ कहने के लिए कल के दिन पर सर कुछ ट है दूसरी हम लोग एक सब्सक्राइब करने वाले हैं काइंड और सब्सक्राइब कर सकते हैं और आज लगबक सेवेंटी लोगों ने जोइन किया था आप अपने में भी आपको यह जो भी इन्फरमेशन है आप लगता है बहुत काम की है सबके काम की है तो आप इस मैसेज क तो थोड़ा सा और भी सर्कुलेट करें ताकि बाकी लोग भी लावन में हो सके आज हमारे साथ में 25 डॉक्टर सायरवेदाचार और वैद्ध जुड़े थे मैं उनका सभी का स्वागत करता हूं अबिनंदन करता हूं आप लोग बहुत सारे एक्सपर्ट्स हमारे साथ में जुड़े थे कल का भी वर्क्साप है तो कल का एक गट्टे का समय रहेगा तो कल भी आप लोग ज्वाइन करिए और मेरा एक रिक्वेस्ट और भी है कि हम लोग यह हमारा सिक्स्टी एट्ट एपीसोड था हम इसे फ्री वर्क्साप करते रहते हैं जो अपने इंडिया आउ कर देंगे तो हम आपको मैसेज डाल पाएंगे या मैं आपना गुरूप में एक नंबर कर देता हूं उसमें आप हमें वाट्सप कर देंगे तो आपको हम वह गुरूप में आपको मिल जाएगा और मैं लिंक भी इसमें डाल दूगा तो लिंक से भी आप लोग जोईन कर सकते हैं देखिए तो आप गुरूप में लिंक डाल दीजिए जो अपना गुरूप का है रेजिस्ट्रेशन लिंक हमारे साथ में डॉक्टर एकबाल जी और जुड़े थे पता नहीं अभी है या निकल गए वह उनका भी मैं सागत करता हूं और यहां वह उनको हम लोग बुलाएंगे और आरवेद को हमें जंजन तक पहुंचाना है यह आज समय आज कि वर्तमान समय में बहुत ज़्यादा आवस्च्छ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सब्सक्राइब सब्सक्राइब के लिए मैं आपका बहुत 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 आबार प्रकट करता हूं डॉक्टर इकबाल जी कि किसी का कोई प्रश्ण हो तो रहेगा इंपॉर्टेंट प्रस्ण है तो आप मैं रख सकते हैं पूछ सकते हैं कोई question है सर ने काफी बॉठिर सारे information किया है उसमें से अगर कोई question है तो प्लीज आप पूछ सकते हैं गीता जी यू अप किलिएवर्यटिंग और कोई question है तो पूछ सकते हैं जो आपने अंजन की बात करी थी तो उसी से रिलेटेड है जो हम कई लोग बोलते हैं जैसे परिवार में विजवत लोग की बादाम का काजल लगाना चाहिए है या फिर दीपक जो हम जलाते हैं दिवाली के टाइम पर उसका जो तो उसकी आँच से जो काला जो बोज जाता है वह भी और अकमें लगा Holz या ख्री या श्थत द्रव्य के बात करते हैं तो वह प्रियोग किया जासकता है लेकिन धी से जो डेया जा रहे हैं आप पर ऑ तो जो एफेक्ट है जो नेगेटिव एफेक्ट है वो बैलेंस हो जाया करते हैं तो इन चीजों की एक क्या पूरी विधी होती है तब हम उस चीज को करेंगे तो ठीक है अदर्वाइस तो अंजन का आर्थ जो है सुर्माही गरंड करेंगे हैं और सुर्माही लगाएं और ठीक कर लिया उसको तो वही अपने पकड़ेगा ना वो डश्ट पोर उसको पॉलेंगरें इत्यादी तो फिर वो हर्म फूल हो जाएगा बादाम का सूखा पॉम में हम लगा से हाँ ड्राइफों में यूज़ करेंगे उसको चलिए तैंक्यू वेरी मच सभी का हम लोग कल म बहुत थान्यवाद वाट डिट सारे मैसेज़ेज रिसीब हो रहे हैं मुझे वेरी वंडर्फूल वंडर्फूल से संवेरी इंफॉमेटिव थैंक्यू बेरी मच कल मिलते हैं थैंक्यू लोगों का रजिस्ट्रेशन है उनको हमें से संके रिकॉर्डिंग्स प्रवाइट क ने कि तु कि अगैं सबी का दन्यवां